तो वही China अब Taiwan पे हमला करने की बड़ी प्लानिंग कर रहा है, जहां China का पूरा पांच परसेंट से इकोनॉमी जीडीपी भी ग्रो नहीं कर पा रही है। दो हज़ार सत्ताईस अट्ठाईस तक China अमेरिका को पीछे छोड़ के नंबर वन इकोनॉमी बन जाएगा, सबसे powerful economy of the world बन जाएगा। कि अगर Taiwan पे अटैक होगा मतलब यूएसए पे अटैक माना जाएगा। अब एक बड़ी समस्या ये आ जाती है कि खुद के खाने को पैसे नहीं है और चले दूसरों से युद्ध लड़ने को। हमारे देश में जो बड़े-बड़े लोग, बड़े-बड़े यूट्यूबर्स चिल्ला चिल्ला के बोलते हैं कि India में डेमोक्रेसी नहीं है, क्या ये डेमोक्रेसी दिख रही है आपको? ये हैंड पाम रूल कहलाता है China का। मतलब China इस पूरे पंजे को मानता है यहाँ पे China, और ये पांच जो उंगलियां हैं ये China को अपने कब्जे में लेनी है। अब यहाँ पे हमें ये बात समझनी है कि इस पिक्चर में जब China Taiwan पे अटैक कर रहा होगा तो भाई साहब ये जो दो लोग बैठे हुए हैं ये उस समय शांत तो नहीं बैठेंगे, China को ये वाली बॉर्डर भी कहीं ना कहीं फ्रीज करनी पड़ेगी। ऐसे में इस बॉर्डर पे भारत जो है फायदा उठा सकता है कि भारत के पास एक काफी अच्छा मौका हो सकता है जब China अटैक कर रहा होगा Taiwan के ऊपर। जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका VIHANSH INSTITUTE में। एक बड़ी फेमस बात जो China में चल रही है कि China के पास लोगों को देने के लिए पैसे नहीं है, लेकिन बड़े-बड़े युद्ध, उनकी प्लानिंग, ये सब करने के लिए बहुत सारे पैसे, पता नहीं कहां से ये आवंटन हो रहा है। तो ये इतना बड़ा क्वेश्चन मार्क जो कि China के ऊपर लगा है कि अपने ही लोगों को बैंक से पैसे निकालने नहीं मिल पा रहे हैं। China डेब्ट ट्रैप में फंसे हुए देशों में बहुत सारा पैसा बर्बाद कर चुका है। तो वही China अब Taiwan पे हमला करने की बड़ी प्लानिंग कर रहा है, और ये बड़ी प्लानिंग सिर्फ इतनी ही पिक्चर नहीं है, उसके लिए उसने बजट भी बढ़ा दिया है। जो नए बजट अनाउंसमेंट हुए हैं China के, तो उसमें जो Taiwan प्लान है इनका, जिसपे Taiwan पे ये अटैक करने का जो फ्यूचर इनका है, एक पर्सपेक्टिव है, उस पर इनके द्वारा अपना बजट बढ़ा दिया गया है। क्या है ये पूरी स्टोरी, भारत का यहां पे क्या स्टैंड रहने वाला है, ये सब कुछ हम वीडियो में जानेंगे कि अगर China Taiwan पे अटैक कर रहा होगा तो उस समय क्या सिचुएशन बनेगी, भारत के सामने क्या मौके खुले हुए होंगे और भारत उस समय पे क्या कर सकता है। क्योंकि अल्टीमेटली Asia की दो महान महाशक्तियां हैं, एक स्वयं भारत और दूसरा चीन, और ये दो महाशक्तियां जो हैं ये अपना संप्रभुत्व जो है यहां पे दिखाने की कोशिश करेंगे। तो किस तरीके का एंगल हो सकता है, और खास करके जब भारत सरकार में अभी नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट है जो कि काफी एग्रेसिव ForeignPolicy के साथ चल रही है, और जब हमने भारत पाकिस्तान के बीच में जो भी मतभेद हुए वो देखा, तब भी भारत ने एक एग्रेसिव एक्शन लिया अगेंस्ट पाकिस्तान। तो ये यहाँ पे एक बड़ी पिक्चर दिखाने की कोशिश है मेरे द्वारा कि यहाँ पे क्या फ्यूचर पर्सपेक्टिव हो सकता है। तो सबसे पहले तो आप पिक्चर जान लो कि यहाँ पे पूरी कहानी क्या है और ये China का प्लान चल क्या रहा है यहाँ पे। तो China यहां पे क्या कर रहा है, अपनी डिफेंस स्पेंडिंग 7.2% से बढ़ा रहा है, सात परसेंट से अपनी डिफेंस स्पेंडिंग बढ़ा रहा है। जहां China का पूरा पांच परसेंट से इकोनॉमी जीडीपी भी ग्रो नहीं कर पा रही है ढंग से, वहां पे ये अकेला अपना स्पेंडिंग जो डिफेंस के ऊपर है वो सात परसेंट से बढ़ाएगा। और एक इन्होंने यहां पे जो स्टांस तैयार होता है, जैसे कोई भी देश होता है तो वो अपने एक पूरा फॉर्मुलेशन तैयार करता है कि किसी देश के साथ अगर आगे के संबंध है तो वो किस तरीके से रखने हैं। तो China का फ्यूचर का यही प्लान है वन China Policy का। अभी मैं आपको काफी अच्छे तरीके से समझाऊंगा कि ये वन China Policy क्या है और हैंड पाम रूल क्या कहलाता है, वो चीज तो हम समझेंगे ही आगे। लेकिन China का जो यहां पे प्लान है वो इस तरीके का है कि जो Taiwan के अगेंस्ट जो भी हम बात कर रहे हैं उससे peaceful reunification जो ये शब्द है उस पूरी डिक्शनरी से हटा दिया गया है। मतलब हमको Taiwan को अपने में मिलाना है, उसका हम शांतिपूर्ण तरीके से, ये पहले हमेशा पीसफुल शब्द जोड़ दिया करते थे, लेकिन इस बार का जो बजट लाया गया है चीन द्वारा, तो पीसफुल जैसे वर्ड को यहां से हटा दिया गया है। पूरी कहानी को और अच्छे समझने की कोशिश कर रहे हैं तो सबसे पहली बात तो क्या, 7.2% से अपना डिफेंस बजट 2024 में बढ़ा दिया है और Taiwan के ऊपर अब एक हार्श स्टैंड यहां पे दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं, जो peaceful reunification word जो हर बार यूज किया करते थे उस शब्द को यहां पे हटा दिया गया है। अच्छा, ये चर्चा कोई छोटी मोटी नहीं है, ये चर्चा स्वयं चल कहां पे रही है, नेशनल पीपल कांग्रेस। आसान भाषा में समझोगे तो जैसे भारत का पार्लियामेंट है उसी तरीके से नेशनल पीपल कांग्रेस जो है China की पार्लियामेंट है। हालांकि सिर्फ नाम की पार्लियामेंट है, क्योंकि अगेन आपको पता है यहां पे सिर्फ एक ही पार्टी है, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ China, और वोट देना है आपको तो उन्हीं को देना पड़ेगा, ठीक है। शी जिनपिंग को ही वोट दे सकते हो आप, आपके पास दूसरा कोई ऑप्शन ही नहीं है, जनता के पास कोई ऑप्शन नहीं है, तो जैसा सरकार चाहेगी वैसी ही सारी चीजें होंगी, ठीक है। तो China ने यहां पे क्या करा है, रीयूनिफिकेशन वर्ड तो अभी भी मेंशन करा है, बट पीसफुल की जगह अब क्या रख दिया है, बी फर्म। फर्म मतलब होता है लगातार, या फिर इसको अगर Geopolitics की लैंग्वेज में हम समझने की कोशिश करेंगे तो इसका मतलब होता है कि हम उस पर ठोस इरादों के साथ लगे हुए हैं और जल्दी ये काम हम पूरा करेंगे। जैसा कि Geopolitics में यही वर्ड्स चलते हैं, इनको हार्शली या सॉफ्टली अलग-अलग टर्म्स में यूज किया जाता है। अभी तक China की कोशिश हमेशा पीसफुल रहा करती थी, बट देख रहे हो धीरे धीरे ये स्टांस क्या होता जा रहा है, ये चेंज होता जा रहा है। एक बहुत फेमस रिपोर्ट है कि 2027-28 तक China अमेरिका को पीछे छोड़ के नंबर वन इकोनॉमी बन जाएगा, सबसे powerful economy of the world बन जाएगा। और अगर China इस पोजीशन पे पहुंच गया, और आप ये मान के चलो भारत भी तीसरे नंबर पे पहुंच जाएगा, तो हम भी पीछे पीछे चले आ रहे हैं, एक समय आने पे भारत और China आमने सामने बहुत भयंकर तरीके से खड़े होंगे, ये बात भी होने वाली है कभी ना कभी। So although it is not the first time that China has omitted the word peaceful, ये पहले भी इनके द्वारा कर लिया गया है, लेकिन अब जो है इसमें डिफेंस स्पेंडिंग लगातार ये लोग बढ़ा जा रहे हैं, धीरे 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 करके तैयारी हो रही है, ठीक है। तो ये सारी चीजें यहां पे चलती जा रही हैं और एक बड़ा एक्शन कभी भी यहां पे China ले सकता है। एक और रिपोर्ट सुन लो यहां पे, तो रिपोर्ट क्या है कि China ने अपनी स्पेंडिंग जो है ना डबल कर दी है, ठीक है। 2013 के बाद 2024 का भी हम डेटा भी देखेंगे, 2013 से 2024 में कैसे डबल हो गई है, और ये तब हुई है जब शी जिनपिंग राष्ट्रपति हैं China के, तब ये बजट और तेजी से बढ़ता जा रहा है। Taiwan के ऊपर भी एक टेंशन बढ़ा हुआ है, ठीक है। Taiwan का एक अलाय कौन है, यूएसए, एक बहुत इंपॉर्टेंट अलाय है यूएसए, और यूएसए और China, Taiwan के बीच में पैक्ट साइन है कि अगर Taiwan पे अटैक होगा मतलब यूएसए पे अटैक माना जाएगा। तो मतलब अगर ऐसी वॉर होती है तो ये बात आप मान के चलो कि जो Taiwan के ऊपर अटैक होगा तो कहीं ना कहीं यूएसए का भी इनडायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट हो जाएगा वहां पे। और ये रहता ही है यूएसए, जहां पे वॉर हो वहां पे यूएसए ना हो, ऐसा तो कभी नहीं होने वाला है। तो ये चीजें यहां पे लगातार चलती रहनी है, ठीक है। एक बार हम मैप में लोकेट कर लेते हैं चीजों को, तो देखो आप ये China देख पा रहे हो, ठीक है। चलो ये जो China है तो आप China की डायरेक्ट बॉर्डर्स Taiwan से लगी हुई देख पा रहे होंगे, ठीक है। Taiwan ये दिख रहा है मैप में, ठीक। Taiwan और China के बीच का जो डिफरेंस है सिर्फ और सिर्फ एक स्ट्रेट से सेपरेट हो रहा है, ठीक है। और यहां पे कौन सा ओशियन है, यहां पे कौन सा ओशियन देखने को मिलेगा, यहां पे साउथ China सी देखने को मिलेगा, ठीक है। यहां पे साउथ China सी, जहां पे China ये बताता है कि साउथ China सी पे पूरा का पूरा हिस्सा किसका है, पूरा का पूरा हिस्सा China का आपको देखने को मिलेगा। ऐसा China क्लेम करता है, ठीक है। समुद्र पे किसी की पर्टिकुलर इंसान की बॉर्डर नहीं होती है। हमने डिस्कशन भी किया था प्रीवियस सेशन में, जहां पे हमने एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के बारे में बात की थी। अब एक बड़ी समस्या ये आ जाती है कि खुद के खाने को पैसे नहीं है और चले दूसरों से युद्ध लड़ने को। ये China की समस्या है और ये China के लिए छोटी मोटी समस्या नहीं है। आप यहाँ पे कुछ दृश्य देखिए, ये 2022 का दृश्य है। एक लाइन, एक कोट पढ़ देता हूं। China is showing that in the coming decade it wants to grow its military to the point where it prepare to win a war. युद्ध जीतने की तैयारी में ऐसा युद्ध China द्वारा लड़ा जाएगा, लेकिन ऐसा होगा जहां उसके पास कोई चॉइस नहीं होगी, लेकिन वो युद्ध उसको लड़ना पड़ेगा। कुछ पुराने दृश्य आपको पहले याद दिला देता हूं। सबसे पहले हम बात करेंगे 2022 की। जुलाई 2022 की ये घटना है। China का जो तियानमेन स्क्वायर है, पहले तो तियानमेन स्क्वायर के बारे में अगर हम बात कर लें तो 1989 का एक बड़ा फेमस यहाँ पे इंसिडेंट है जहां पर लोगों ने कुछ डिमांड रखी थी तियानमेन स्क्वायर के सामने, ठीक है, China की पब्लिक ने, और वहां पे उनको मार दिया गया था, गोलियां चलाई गई थी, मैसेकर किया गया था, हत्याकांड किया गया था। जिस प्रकार का हमारे देश में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था ना, उसी तरीके से China की खुद की गवर्नमेंट ने खुद के लोगों के ऊपर क्या किया था, तियानमेन स्क्वायर में 1989 में ये मैसेकर किया गया था। तो यहां पे ये मुद्दा क्या था, ये 2022 की बात है। 2022 को China में जब लोग बैंकों में पैसा निकालने जा रहे थे तो उनको पैसे तो मिल नहीं रहे थे, ऊपर से यहां तैनात क्या कर दिया गया था, तो यहां पे तैनात कर दिए गए थे Military टैंक। मतलब पैसा मांगने आओगे तो टैंक से उड़ा दिए जाओगे, ये संदेश China की गवर्नमेंट ने क्लियरली दे लिया था। अब एक बात इमेजिन करो, हमारे देश में जो बड़े-बड़े लोग, बड़े-बड़े यूट्यूबर्स चिल्ला चिल्ला के बोलते हैं कि India में डेमोक्रेसी नहीं है, क्या ये डेमोक्रेसी दिख रही है आपको? ये दूर दूर तक मुझे डेमोक्रेसी नहीं दिख रही है, ठीक है। China में तो डेमोक्रेसी की खैर कोई उम्मीद कर भी नहीं सकता है, बट तियानमेन स्क्वायर में लोग अपना खुद का पैसा निकालने जा रहे हैं। इमेजिन करो एक केस, आप सुबह सुबह उठो, आप अपने बैंक में पैसे निकालने जा रहे हो और आपको भारत सरकार टैंक खड़ा कर दे वहां पे कि भाई पैसे निकालने की कोशिश कर तो लो अब, ठीक है, नहीं कर पाओगे। लेकिन ऐसी पिक्चर हम India में कभी इमेजिन नहीं कर सकते ना, मतलब India is a pure form of democracy जो हमें देखने को मिलता है, ठीक है। China की कुछ और पिक्चर्स देखते हैं हम। China में कुछ समय पहले इतना बड़ा क्राइसिस देखने को मिल रहा था कि जो China के रियल एस्टेट डेवलपर्स थे, यहां की एक बड़ी रियल एस्टेट कंपनी डूब चुकी थी, तो रियल एस्टेट डेवलपर्स जो हैं पैसों की जगह वाटरमेलन्स ले रहे थे। वाटरमेलन की इतनी ज्यादा डिमांड बढ़ गई एकदम से अचानक से कि मन ही नहीं था, उसकी जगह वाटरमेलन लेने पड़ रहे थे। तो ऐसा अजीबो गरीब सा जो हमारा China भाई है, तो यहाँ पे अजीबो गरीब किससे इस देश के अंदर तो सुलझ नहीं रहे हैं, लेकिन इनको क्या करना है, इनको युद्ध करना है Taiwan से, ठीक है। ये Taiwan से ये युद्ध करना चाहते हैं, ठीक है। तो अगेन युद्ध करने के लिए कुछ पॉलिसीज भी होती हैं। अब Taiwan छोटा सा जरूर है लेकिन Taiwan कमजोर नहीं है। Taiwan की एक बहुत फेमस स्ट्रेटेजी है जिसको बोला जाता है पॉर्क्यूपाइन स्ट्रेटेजी। पॉर्क्यूपाइन स्ट्रेटेजी, ठीक है। पॉर्क्यूपाइन जानवर को आपने देखा होगा, इस तरीके का कांटेदार जानवर होता है ये। Taiwan ये कहता है China हम पे अटैक करेगा, एक ना एक दिन जरूर अटैक करेगा, और Taiwan अटैक करने के बाद China, China जो है Taiwan पे अटैक करने के बाद उसको जीत भी लेगा, लेकिन एक कंडीशन है। Taiwan यहां पे ये बोलता है कि अगर हम पे अटैक करोगे तो खुद को बहुत बड़ा नुकसान झेलना पड़ेगा। एक छोटी सी कहानी है कि एक लेपर्ड या फिर एक टाइगर को हम लेते हैं, इमेजिन करते हैं, और वो एक पॉर्क्यूपाइन पे अटैक करे। तो जब टाइगर पॉर्क्यूपाइन पे अटैक करता है वो उसको खा तो लेता है, लेकिन टाइगर को जितना नुकसान होता है, जो पॉर्क्यूपाइन के इस तरीके के शार्प नीडल्स जैसे निकले रहते हैं, तो इससे क्या होता है, डायरेक्ट टाइगर को बहुत ज्यादा नुकसान होता है, बहुत ज्यादा वो जख्मी हो जाता है। China इतना बड़ा देश है, दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी इकॉनमी है, जल्दी ही दुनिया, दुनिया की पहली सबसे बड़ी इकॉनमी बन जाएगा China. लेकिन China को इसके लिए सफर भी करना पड़ सकता है, और तब मौका आएगा कौन से देश के लिए, तब मौका आएगा हमारे भारत देश के लिए। भारत देश के लिए क्या मौका आएगा आगे हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले यहां पे यह जान लो कि यहां बजट में क्या चेंजेस लाए गए हैं, ठीक है। तो Xi Jinping का दौर जब से चल रहा है, यहां पे China का जो 720 बिलियन युआन था 2013 में, वो बढ़ के कितना हो गया, 1.67 ट्रिलियन युआन, एकदम से डबल कर दिया गया है यहां पे, ठीक है। इनकी स्ट्रेटेजी इस तरीके से। और ये जो ग्रोथ टारगेट है 2024 का, वो कितना है, मैंने आपको बताया जीडीपी कितने से बढ़ रही है, 5% से। India की कितने से बढ़ रही है, 8% से। हालांकि India भी China से बहुत पीछे है, लेकिन एक समय ऐसा आएगा जब हम भी कहीं ना कहीं China की बराबरी पे पहुंचेंगे, क्योंकि अगेन इंडियन इकोनॉमी इस तरीके से काम कर रही है, ठीक है। अब देखो Taiwan यहां पे काफी परेशान भी है। Taiwan का जो मेनलैंड अफेयर्स काउंसिल है उसने China को यह बात बोली है कि दोनों साइड्स एक दूसरे के सबॉर्डिनेट नहीं है, मतलब आसान भाषा में ये दोनों इंडिपेंडेंट नेशंस हैं। अब पहले आप एक कहानी समझ लो, फिर आपको पूरी पिक्चर समझ में आ जाएगी। तो ये आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो, एक हैंड बना हुआ है, ये हैंड पाम रूल कहलाता है China का। मतलब China इस पूरे पंजे को मानता है यहाँ पे China, और ये पांच जो उंगलियां हैं ये China को अपने कब्जे में लेनी है। अब ये पांच उंगलियां कौन सी हैं, तो एक एक करके हम देख लेते हैं। इसमें सबसे पहले China जो तिब्बत वाला एरिया है, जिसमें हम लद्दाख को भी इंक्लूड कर सकते हैं, उसको अपना हिस्सा मानता है। दूसरे में यहां पे उंगली आ जाती है, इसको बोला जाएगा उत्तराखंड।
कि कभी ना कभी China की ये सारी प्लानिंग है कि इन राज्यों पे कब्जा करना है, ठीक है। इसके बाद जो है भूटान पे भी बहुत बड़ा लक्ष्य है China का, China का भूटान पे भी बहुत बड़ा लक्ष्य देखने को मिल रहा है कि वो कभी ना कभी कब्जा करेगा। तो China की अगली प्लानिंग भूटान रहने वाली है। उसके बाद अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश पर भी China कब्जा करने की प्लानिंग करता है। इवन China तो कहता भी है कि हमारा हिस्सा है, भारत ने ले रखा है। China की बड़ी बातें, खैर। और इसके बाद ये है Taiwan. तो ये China की जो है वन China पॉलिसी, जहां पे China इसको अपना China मानता है और ये जो पांच उंगलियां दिख रही हैं, इन पांच उंगलियों को ये पांच अलग टेरिटरीज मानता है जो कि एक समय पे China कब्जा करना चाहता है, ठीक है। तो Taiwan जो है, Taiwan अभी इस समय बहुत ज्यादा परेशान है क्योंकि उनको कहीं ना कहीं ये बात पिक्चर क्लियर है कि China हम पे सून अटैक करेगा। तो उनके द्वारा यही बात बोली गई है कि Taiwan और China कोई एक दूसरे के सबऑर्डिनेट नहीं है, ठीक है। रियल China अपने आप को China मानता है, Taiwan अपने आप को रियल China मानता है। तो दोनों के अपने अपने अलग अलग स्टैंड हैं। अब यहां पे हमें यह बात समझनी है कि इस पिक्चर में जब China Taiwan पे अटैक कर रहा होगा तो भाई साहब ये जो दो लोग बैठे हुए हैं ये उस समय शांत तो नहीं बैठेंगे। अगेन हमारी भी कुछ प्लानिंग चल रही होगी, हमें भी कुछ करना होगा। भारत उस केस में क्या कर सकता है? भारत के पास कुछ बहुत अच्छे ऑप्शंस हैं। एक ऑप्शन जो सबसे पहला देखने को मिलता है जो है LAC, line of actual control. हुआ क्या था, जब China ने तिब्बत पे अटैक किया था तो China ने भारत की कुछ टेरिटरी जो कि लद्दाख में देखने को मिलती है उस पे भी कब्जा कर लिया था। और इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट पिक्चर है, एक हमारा बहुत ही ज्यादा खास मित्र, बेस्ट फ्रेंड देखने को मिलता है China के साथ, वो है पाकिस्तान। तो सबसे पहले तो ये अक्साई चीन जो कंट्रोल किसके द्वारा की जा रहा है, तो अक्साई चीन कंट्रोल किया जा रहा है अभी रिसेंट में China के द्वारा। तो अगर China यहां से अपनी बॉर्डर पे जो लगा हुआ है, जो गलवान वैली इंसिडेंट भी भारत के साथ हुए, तो China को ये वाली बॉर्डर भी कहीं ना कहीं फ्रीज करनी पड़ेगी। ऐसे में इस बॉर्डर पे भारत जो है फायदा उठा सकता है। लेकिन China से भी पहले भारत का एक परम दुश्मन कौन बैठा हुआ है, तो वो बैठा हुआ है पाकिस्तान। और पाकिस्तान ने भी पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर को अपना हिस्सा बना रखा है। पाकिस्तान में सिनेरियो ऐसे चल रहे हैं कि जल्दी देश जो है चार छोटे देशों में टुकड़ों में टूट जाएगा। तो पाकिस्तान का सिनेरियो भी काफी खतरनाक है। तो यहां पे इस पिक्चर में हमको एक बात समझ में आ रही है कि भारत के पास एक काफी अच्छा मौका हो सकता है जब China अटैक कर रहा होगा Taiwan के ऊपर। अगेन Taiwan एक बहुत ईजी टारगेट नहीं हो सकता। Taiwan पे अटैक करने पे China को बहुत ज्यादा नुकसान इकोनॉमिकली झेलना पड़ेगा, Military के लेवल पे झेलना पड़ेगा। China की स्वयं की जनता China से परेशान है, देश के अंदर सिविल वॉर जैसी सिचुएशंस बन रही हैं, तो कहीं ना कहीं China के लिए एक बहुत बड़ा सिरदर्द बनने वाला है Taiwan के ऊपर अटैक करना। लेकिन अगेन विनाश काले विपरीत बुद्धि, तो इस बात पे हम कोई कमेंट नहीं कर सकते हैं कि China आगे क्या करेगा, किस तरीके से करेगा, कैसे करेगा, क्योंकि China टेक्नोलॉजिकली भी काफी आगे है। तो ये वक्त की बात रहेगी और हमको तभी देखना पड़ेगा कि किस तरीके से होगा। आपको ये सेशन किस तरीके से लगते हैं आप कमेंट करके अपनी ओपिनियन जरूर दिया कीजिए, हमको काफी अच्छा लगेगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।